प्राचीन असीरियन शहर शहर उस बिंदु से 10 किलोमीटर 6 मील उत्तर में एक रणनी तिक स्थिती में स्थित है जहां टाइगरेस नदी अपनी सहायक नदी ग्रेट जैप से मिलती है शहर का क्षेत्रफल 307 हेक्टे 890 एकर्ट है शहर के खंड़हर नीनवे गवनरेट इराक में आध्रुनिक असीरियन गाम नुमेनिया के एक किलोमीटर 1100 गच के भीतर पाए गए थे निम्रुद नाम को 18 शताब्दी के मध्यमें कार्स्टन निबहर द्वारस्थानिय नाम के रूप में दर्च किया गया था 19 सदी के मध्यम में बाइबल पुरातत्व विदों ने उत्पत्ती 10 में निम्रोट की यात्रा के विवरं के आधार पर असीरियन नाम कालुख बाइबल कैला का प्रस्ताव रखा इस थल पर पुरातत्विक खुदाई 1845 में शुरू हुई और तब से 1889 के बीच और फिर 1949 के बाद अंतराल पर आयोजित की गई कई महत्वपूम तुकड़े खोजे गए जिन में से आधिकांश को इराग और विदेशों में संरहलेयों में ले जाया गया 2013 में UK की कला और मानवी की अनुसंधान परिशद ने इलेनोर रोबसन द्वारा निर्देशित निम्रूट परियोजना को वितर पोशित किया जिसका उत्देश्य प्राचीन और आधुनिक समय में शेहर का इतिहास लिखना और दुनिया भर में कम से कम 76 संरहलेयों में विद्वित निम्रूट से कलाकृतियों के फैलाव के इतिहास को पहचानना और रिकॉर्ड करना था सैयोफ्ट राज्य अमेरिका में 36 और युनाइटेट किंडम में 13 सेहत 2015 में आतन्खवादी संधठन इसलामिक स्टेट ने इसकी गयर इसलामिक असीरियन प्रकृती की कारण साइट को नश्ट करने के अपने इरादे की घोशना की थी मार्च 2015 में इराकी सरकार ने बताया कि इसलामिक स्टेट ने शहर की खुदाई के अफशेशों को नश्ट करने के लिए बुल्दोजर का इस्तिमाल किया था आयसायल द्वारा जारी किये गए-गई वीडियो में कार्य प्रगती पर दिखाया गया है नवंबर 2016 में इराकी बलों ने साइट पर दोबारा कबजा कर लिया और बाद में आगंतुकों ने भी बुश्टी की की शहर का लगबग 90 प्रतिशत खुदाई वाला हिस्सा पूरी तरह से नश्ट हो गया था तब से निम्रुट के खंडहरों की सुरक्षा इराकी सेना कर रही है अश्टूर के राजा शल्मनेसर प्रथम 1274-1245 इसापूर्ग ने मध्या असीरियन सामराजित 1365-1050 इसापूर्ग के दौरान कालहु को एक प्रमुख शहर के रूप में स्थापित किया हाला कि असुर का प्राचीन शहर अश्टूर की राजधानी बना रहा जैसा कि वही इसापूर्ग से था 2600 इसापूर्ग ने इसे असुर की कीमत पर अपनी राजधानी बनाया उन्होंने शहर में एक बड़ा महल और मंदिर बनवाए जो ग्यारभी से दस्थी शतापदी इसापूर्ग के मद्य के कासे युख के पतन के दौरान काफी हद तक जीरुशीरुण हो गए थे हजारों लोगों ने शहर के चारों और आठ किलोमीटर लंबी पाँच मील दिवार और एक भव्य महल बनाने के लिए काम किया शिलालेखों में महल में संगहीत लूट का भी वर्नन किया गया है चांदी, सोना, सीसा, तामबा और लोहा जो भूमी मेरे हाथ से लूटी गई थी जिसे मैंने अपने अधीम कर लिया था